अस्सलाम वालेकुम। RwithAammar में मैं आज आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज से हम देखेंगे कि Publication ready graphs या फिगर्स कैसे बनानी है, और आज का जो टॉपिक है वो boxplot बनाने से रिलेटेड है। आज हम देखेंगे कि रॉ डेटा से boxplot आपने कैसे बनाना है और उसके ऊपर लेटरिंग कैसे करनी है। सबसे पहले आपने पैकेजेस इंस्टॉल करने जिनमें read Excel, tidyverse, agricolae, dev tools, write X L S, G G pub figs and G G pub R. ये पैकेजेस इंस्टॉल करने के बाद ये सारे पैकेजेस हम Publication ready graphs की सारी वीडियोस में देखेंगे। आफ्टर that आपने ये सारे पैकेजेस को लाइब्रेरी करना है। सभी को सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल एंटर दबाएंगे तो ये सारे पैकेजेस आपके R में चल पड़ेंगे। उसके बाद हमने डाटा लोड करना है। डाटा लोड करने के लिए आज हम अपनी एग्जांपल में जो डेटा सेट देखेंगे वो है प्लांट ग्रोथ का, जो R का बिल्ट इन डेटा सेट है। जब आप डेटा इनटू प्लांट ग्रोथ लिखेंगे, इसको कंट्रोल एंटर करें तो आपके पास यहाँ पे एक डेटा सेट आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरह व्यू हो जाएगा, जिसमें दो कॉलम हैं, वेट के और ग्रुप के। ग्रुप के अंदर आपके ट्रीटमेंट्स हैं, control, treatment one and treatment two, और वेट में प्लांट का वेट है। ठीक है, आप अगर ये डेटा सेट देखना चाहते हैं कि किस तरीके का डेटा सेट है तो ये वाली कमांड लिखेंगे write X L S X plant growth के डेटा का नाम और पाथ लिखेंगे। पाथ लिखने से पहले आपने अपनी कंट्रोल शिफ्ट एच का बटन दबाकर डायरेक्टरी सेट कर लेनी है। जब आप ये पाथ लिखेंगे तो ये पाथ और ये वाली कमांड जो है कंट्रोल एंटर करने के बाद आपकी करंट डायरेक्टरी में ऑटोमेटिकली आपके पास इस नाम से एक फ़ाइल सेव हो जाएगी। फिर जब आप इस फाइल पे क्लिक करके इंपोर्ट डेटा सेट करेंगे तो आप इस डेटा सेट को यहाँ से ये वाला स्क्रिप्ट कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करेंगे तो ये डेटा सेट आपके पास इस तरीके से भी इनपुट में आ जाएगा। तो मैं ये वाली कमांड रन करता हूँ तो हमारे पास इनपुट डेटा सेट यहाँ पे आ गया। तो प्लांट ग्रोथ डेटा सेट और इनपुट डेटा सेट सेम चीज़ें ही हैं इस एग्जाम्पल में, लेकिन आप इस एक्सेल की फ़ाइल को अपने तरीके से चेंज करने के बाद यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे तो सारे का सारा डेटा सेट आप वाला ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आपको कोड को ज़रा भी छेड़ना नहीं पड़ेगा सिवाय एक्स एक्सिस के और वाई एक्सिस के नेम्स के। तो जब आप प्लांट ग्रोथ एक्सेल वाली फ़ाइल जो है इसमें ग्रुप में अपनी सारी ट्रीटमेंट्स लिख दें, उनके रेप्लिकेट्स भी इसी तरह, और वेट की जगह कोई और कॉलम लिख देंगे तो आप उस तरीके से अपने डेटा सेट पे ये सारे के सारा कोड इसी तरह रन कर सकते हैं। Then हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करेंगे जो हमने पैकेजेस इंस्टॉल किए हुए हैं। सबसे पहले आज हम मैं आपको बताऊंगा कि टुकी टेस्ट आपने कैसे लगाना है, मल्टीपल कंपैरिजन ऑफ मीन्स है।
Value max is equal to input data. हमने इनपुट डेटा लिया, इसको पाइप का फंक्शन लगाने के बाद ग्रुप बाय, यहाँ पे आप अपनी ट्रीटमेंट का कॉलम जो है उसका नाम है ग्रुप, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ग्रुप है इस कॉलम का नाम, हमने ये लिख दिया। फिर इसमें हमने समराइज़ किया, तो इसको चलाने के बाद आपके पास वैल्यू का एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। फिर आप एच एस डी टेस्ट का मॉडल लगाएंगे। अभी जो चीज़ आपने चेंज करनी है वो या ग्रुप है या वेट है, आपने अपने डाटा सेट के मुतल्लिक इसे चेंज कर लेना है। तो मैं यहाँ पे वेट का अनोवा ड्रॉ करना चाहता हूँ ग्रुप पे। डेटा हमारा है input underscore data, in underscore data. Treatment जो है हमारे पास ग्रुप की शक्ल में और ग्रुप हमने ट्रू रखना है। तो ये मॉडल यहाँ पे हमने एच एस डी का लगाया तो हमारे पास एच एस डी आ गया, टकी एच एस डी। फिर हमने सिग्निफिकेंट लेटर्स इसमें से निकाल लिए कि कौन किससे कितना ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, तो हमारे पास ये सारी वैल्यूज़ आ गई। अगर हम इनको बारी बारी रन करके देखें तो हमें पता चल जाएगा कि ये तीन ट्रीटमेंट्स हैं, control, treatment one, treatment two, main इनका ये है और ये इनकी ग्रुप्स हैं, ट्रीटमेंट्स हैं। देन हम सिंपली इसको विजुअलाइज करेंगे। ये सारे का सारा कोड लिखा हुआ है। Data is equal to I N P data, aesthetic X axis पे आपका ग्रुप आएगा, वाई एक्सिस पे वेट आ जाएगा, फिल ग्रुप, ठीक है। तो आपने एक्स एक्सिस की वैल्यूज़ और वाई एक्सिस की values based on your studies change कर लेनी है। तो जब हम इस सारे कोड को रन करते हैं तो लें जी आपका Publication ready graph जो है वो बन के आपके सामने आ गया है। आप इसको अपने डेटा के साथ साथ मैच भी कर सकते हैं और अपने डेटा के मुतल्लिक इसे ड्रॉ भी कर सकते हैं। जस्ट आपको जो चीज़ें चेंज करनी वो मैंने आपको बता दी हैं कि आपने यहाँ से स्टार्ट करना है, आप ये वाली चीज़ें नहीं लिखेंगे अपने कोड में। इस वीडियो का सारा स्क्रिप्ट जो है डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहाँ से देख के इसे अडेप्ट कर सकते हैं। ये बोनस भी लेते जाएं, अगर आपने ये ग्राफ सेव करना है तो ये स्क्रिप्ट यहाँ से इस तरीके से आ हो जाएगा। यहाँ पे आप जी जी सेव की कमांड लगाएंगे और आपका ये ग्राफ पूरे का पूरा सेव हो जाएगा। यहाँ पे इस ग्राफ को कोई भी आप नाम दे सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे कहता हूँ प्लांट ग्रोथ का। तो जब मैं इसको रन करूँगा लास्ट वाले को, तो मेरे पास यहाँ पे प्लांट ग्रोथ का एक टिफ फाइल में ग्राफ भी आ जाएगा। तो ये हाई क्वालिटी ग्राफ होगा। आप इसे व्यू कर सकते हैं और अपने तरीके से इसकी रेजोल्यूशन सेट कर सकते हैं। टेक केयर और मिलते हैं हम अगली वीडियो में। अल्लाह निगहबान।